जय मसीह की एंड गुड मॉर्निंग। आज सुबह प्रभु का वचन हमारे लिए यूहन्ना का सुसमाचार सोलहवीं अध्याय और उसका तेरहवीं आयत। The Gospel of John chapter sixteen verse thirteen. हमने कल भी यही आयत पढ़ा, आज भी इसी आयत पर हम लोग मनन करेंगे। परंतु जब वह अर्थात सत्य का आत्मा आएगा तो तुम्हें सब सत्य का मार्ग बताएगा, क्योंकि वो अपनी ओर से ना कहेगा, परंतु जो कुछ सुनेगा वही कहेगा और आने वाली बातें तुम्हें बताएगा। यहाँ पर हम देख सकते हैं पवित्र आत्मा के बारे में बताया गया है कि पवित्र आत्मा आने वाली बातों को बताएगा। पिछले कुछ दिनों से जो हमने सीखा वो हम रिवाइज करेंगे। पवित्र आत्मा हमारा सहायक है, पवित्र आत्मा हमारा शिक्षक है, पवित्र आत्मा बातों को स्मरण दिलाता है, पवित्र आत्मा यीशु की गवाही देता है, पवित्र आत्मा सत्य का मार्ग हमें बताएगा और अब हम सीख रहे हैं पवित्र आत्मा आने वाली बातों को बताएगा। मेरे प्रियो, हम लोग वचन में बार-बार देख सकते हैं कि पवित्र आत्मा द्वारा लोगों को यह पता चल जाता था कि उन्हें क्या करना है या उनके साथ क्या होने जा रहा है। उदाहरण के लिए प्रेरितों के किताब ग्यारहवीं अध्याय और सत्ताईसवीं आयत में हम पढ़ सकते हैं कि वहां पर एक भविष्यवक्ता था, उनका नाम था अगबूस, और उन्होंने भविष्यवाणी की कि सारे जगत में बड़ा अकाल होगा और वो बड़ा अकाल क्लौदियुस के समय पर हुआ। मेरे प्रियो, पवित्र आत्मा आज भी बात करता है। प्रेरितों के किताब 21वां अध्याय और उसकी 11वीं आयत में भी हम देख सकते हैं कि पौलुस को बताया जा रहा है कि जैसे बेल्ट से एक इंसान को बांधा जाएगा वैसे ही तुम्हें भी बांधा जाएगा। देखिए, पौलुस को पहले से ही पवित्र आत्मा चेतावनी दे रहा है कि सेवकाई के क्षेत्र में हमला होगा। तो यहाँ पर हमें ये बात समझ आता है कि पवित्र आत्मा आने वाली बातों को बताएगा। एक आयत आपके सामने मैं रखना चाहती हूँ, भजन संहिता 25वीं अध्याय और उसकी 14वीं आयत, साम्स 25 वर्स 14 में, यहोवा के भेद को वही जानते हैं जो उससे डरते हैं और वो अपनी वाचा उन पर प्रकट करेगा। यहाँ पर भजनकार कहता है कि परमेश्वर अपनी भेद की बातें, मतलब परमेश्वर अपना सीक्रेट्स अपने डरवैयों को बताएगा। जो लोग प्रभु का भय मानते हैं उनसे परमेश्वर अपना सीक्रेट्स को बताएगा। हम जानते हैं अब्राहम के साथ परमेश्वर कहता है कि जो मैं सदोम और अमोरा के साथ करने जा रहा हूं, क्या मैं अब्राहम से छिपा कर रखूं? देखिए, परमेश्वर से यह रहा नहीं जा रहा है और परमेश्वर अब्राहम से ये बात शेयर करता है कि मैं सदोम और अमोरा को नाश करने जा रहा हूं। और वहां पर हम देख सकते हैं कैसे अब्राहम, अ, प्रभु के साथ बात करता है।
मेरा बोलने का तात्पर्य यह है कि पवित्र आत्मा आज हमसे बात करेगा, आने वाली बातों को बताएगा। अगर हम ऐसा एक भाई है, ऐसा एक बहन है जो पवित्र आत्मा की अगुवाई में हम लोग चलते हैं, परमेश्वर का भय हमारे अंदर है, तो निश्चय प्रभु की आत्मा हमें आने वाली बातों को बताएगा। हो सकता है हमारे घर में एक एक्सीडेंट होने जा रहा है, हो सकता है एक बीमारी, हो सकता है एक शैतानी हमला, या हो सकता है देश में एक संकट आने जा रहा है। निश्चय प्रभु की आत्मा हमें बताएगा। जैसा परमेश्वर अब्राहम से बात किया, वैसे ही पवित्र आत्मा हमसे बात करेगा। लेकिन आज सोचने वाली बात यह है, क्या हमारा जीवन सही ट्रैक पे है? क्या प्रभु के साथ साथ हम चलते हैं? अगर है तो प्रियो, आज से लेकर हम प्रार्थना करें, प्रभु तेरी आवाज को हम सुन पाए, पवित्र आत्मा हमसे क्या कहना चाहता है उसके लिए हमारी कानों को खोल दीजिए। मेरे प्रियो, प्रभु कोई भी बात हमें बताया बिना करना नहीं चाहता है, लेकिन परमेश्वर चाहता है ऐसे लोग खड़े रहे जो प्रभु की वाणी के लिए तरसे। क्यों ना हम प्रभु से कहे, प्रभु आप हमसे बात करना, प्रभु आने वाली बातें बताएगा कर कर आपका वचन कहता है, तो प्रभु आप हमसे बताना ताकि हम प्रार्थना करें, हमें जो करना है हम वो करें। प्रभु जी, प्रभु हमारी कानों को खोलिए, ये हमारी प्रार्थना होने पाए। आइए हम लोग प्रार्थना करें। स्वर्गीय पिता, आज का वचन के लिए हम धन्यवाद करते हैं प्रभु जी। प्रभु वचन कहता है कि पवित्र आत्मा आने वाली बातों को बताएगा। प्रभु जी, हम लोग अपने आप को समर्पण करते हैं प्रभु जी। हमारे जीवन में जितनी भी प्रभु पाप है, कमजोरी है, प्रभु कलंक है, उस सारी बातों को आप निकाल दीजिए परमेश्वर, और पवित्र आत्मा की अगुवाई में हम चलने पाए। प्रभु पवित्र आत्मा हमसे बात करने पाए, आने वाली बातों को बताने पाए। प्रभु हम आपकी सेवकाई के लिए इस्तेमाल किया जाए कर कर हम प्रार्थना करते हैं प्रभु जी। परमेश्वर आपकी महिमा हमारे जीवन के द्वारा हर समय हर पल होने पाए। प्रभु सारा आदर और महिमा आपको देते हैं। प्रार्थना सुनने के लिए धन्यवाद। यीशु के नाम से हम मांगते हैं, आमीन। गॉड ब्लेस you all. जय मसीह की।